नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं I B N twenty four news. दोस्तों, इस समय Karnal के मर्चरी हाउस में पहुंचे हैं, जहां पर ये परिवार आप मेरे पीछे देख सकते हैं और ककरोली गांव का यूपी का रहने वाला परिवार है, जो कि बताया जा रहा है घरौंडा में इन्होंने अपनी लड़की की शादी की थी और अब जो है लड़की के बारे में उन्हें जानकारी मिलती है कि लड़की की जो है उसके ससुराल वालों ने उसे मार दिया गया है, जो परिवार वाले आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन क्या कुछ पूरा मामला है, एक बार जानने का प्रयास करते हैं। और आ, क्या नाम है आपका, कहाँ रहते हैं आप?
जी मेरा नाम लता है, जिला मुजफ्फरनगर, यूपी से, गांव ककरौली।
ककरौली। तो ये आपकी बेटी कहाँ शादी की थी आपने?
जी गांव इसमें घरौंडा।
घरौंडा में शादी की थी। कितने समय पहले की थी?
तीसरा साल है।
तो ये अभी क्या आप बता रहे हैं कि लड़की को मार दिया है, आप आरोप लगा रहे हो? क्या
हाँ जी, आरोप नहीं है, सच्चाई तो यही है, सच्चाई है।
आरोप नहीं है, ये सच्चाई है
मेरी लड़की को मारा गया
ससुराल वालों ने मारा है
जी।
ससुराल वालों ने,
चुप रह दो मिनट दो। हाँ किसान सर का थोड़ा लगा।
जी जी जी
ये आरोप नहीं है सर,
जी जी बताइए।
ये सच्चाई है।
ये सच्चाई है।
जी जी।
इन्होंने लड़की को मारा है। इन्होंने सुबह आठ बजे फ़ोन किया है और ग्यारह बजे कह रहे हैं, ये सुबह ग्यारह बजे कह रहे हैं कि ये लड़की आपकी डेथ हो चुकी है। आठ बजे लड़की ने बात की, सपना ने सुबह आठ बजे बात की जी, कल सुबह आठ बजे बात की और सुबह मॉर्निंग में ये ग्यारह बजे कह रही है आपकी लड़की की डेथ हो चुकी।
ससुराल वालों ने फ़ोन किया है सुबह आठ बजे? कल सुबह? हाँ।
हमें उस डॉक्टर को बताइए जिस डॉक्टर को आपने दिखाया।
अच्छा। हम्म
जब लड़की आपने आठ बजे बात की है, ग्यारह बजे आपकी लड़की की मौत हो चुकी है, उसके बीच जो कुछ हुआ उसके मैटर तो बताओ हमें।
हम्म हम्म
हम आपको कुछ क्लेम नहीं दे रहे, लेकिन उसके बीच में तीन घंटे में क्या हुआ ये तो बताओ, तीन घंटे में क्या हुआ।
हम्म हम्म
उसके बावजूद डेड बॉडी दे गई आपकी लड़की के, इतने पार्चमेंट उसके आपकी लड़की के भी लगे, इतनी पिटाई आप सोच भी नहीं सकते, आप सोच भी नहीं सकते कि कितनी दर्द उस लड़की ने सहा होगा।
लड़की के शरीर पे निशान भी बता रहे हैं।
निशान मैं कह रहा हूँ, आप देखो ना खुद पोस्टमार्टम आपके सामने है, उस लड़कों ने कितना दर्द सहा होगा कि जैसे वो मरी होगी तो उसके मरने के बाद उसने लड़की ने कितना दर्द सहा होगा, आप एहसास भी नहीं कर सकते उस बात का।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने लड़की को उन्होंने जो है ना लड़की को तड़फा तड़फा के तड़ जैसे एक है ना सही को, एक सही को हिसाब के आदमी है वो, वो लड़की को तड़फा तड़फा के एक लड़की उन्होंने पहले मार दी, यानी कि वो पहले भी एक शादी कर चुका है, उसने पहले भी एक शादी कर ऐसी लड़की
हम्म हम्म नहीं तो, तो जिस लड़के से शादी की थी उसने पहले भी शादी कर रखी थी?
जी, एक एक लड़की को ऐसे मारा उसने दोबारा, एक लड़की को उसने ऐसे मारा, फिर इसने हमारी बहन को भी ऐसे मारा।
हम्म हम्म ल, हम्म हम्म लड़के का क्या नाम है जिससे शादी हुई थी?
वो साइको है,
संजीव।
क्या नाम है लड़के का?
संजीव नाम है जी उसका
संजीव।
संजीव। और, और आपकी बेटी का?
हाँ जी। सपना।
सपना। कितने साल की बेटी आपकी?
हाँ जी। चौबीस।
चौबीस साल की थी।
हाँ जी।
तो शादी हुए कितने समय हो गया उनकी?
शादी हुए ढाई साल हो गए।
ढाई साल हो गए थे।
वो साइको है सर, वो साइको है।
जी जी जी।
वो लड़कियों को क्या करता है, नहीं नहीं शादी करता है और लड़कियों को मारता है, और लड़कियों को तो ऐसे नहीं मारता है, वो तड़फा तड़फा के मारता है, नहीं नहीं पनिशमेंट करता है।
पहले भी कभी ऐसे कोई मामले हुए थे मारपीट के?
हाँ मैं मिला, हाँ एक मामला हुआ था, फोटो भी
मारपीट का कभी
जाने तीन चार बार हुए जी ऐसे तो मामले, बहुत बार कर दिए इसने।
आए थे उसके फोटोज,
नहीं?
हाँ पुलिस में केस भी हुआ सर।
लड़का क्या पीटता था लड़की को?
हाँ जी, लड़का लड़का ही सही नहीं था, लड़का पीटता था ऐसा।
हाँ हाँ
एक बार हमारी लड़की को ऐसे पोजीमेंट हुए
बड़ी बेरहमी से पीट रखी थी पहले भी, और बहुत वो करा, अत्याचार ही करा मेरी लड़की के साथ तो इन्होंने। अब लास्ट में क्या कर दिया, मार दिया।
हम्म हम्म
छः महीने पहले सर, छः महीने पहले हमारी जो बहन थी सपना, उसके बाद उन्होंने इसकी पिटाई इतनी करी, यहाँ पे भी चोट, मुंह पे चोट, पूरा यहाँ ऐसे मुँह पूरा शरीर सुझा रखा।
हम्म
उसके बाद कहने लगा ये मैंने दारू पी रखी थी, गलती हो गई, सॉरी सर। हमारी बंदे ऐसे थे, क्या हुआ कि कोई बात नहीं, चलो माफ़ कर दिया, कोई बात नहीं, अपनी लड़की है, घर बसाना है।
हम्म
अच्छा जी, वो लड़की कहती रही मम्मी मुझे वहाँ मत भेजो, क्योंकि अगर मैं वहाँ चले गई ना तो मैं आपके बाद मर जाने के बाद आऊँगी।
हम्म हम्म।
और वही काम हुआ, वो बार बार लड़की हमारी बहन कहती रही मम्मी मुझे वहाँ मत भेजो, वहाँ मत भेजो, लेकिन मगर चलो कोई नहीं, अच्छा लड़का है, है कि नहीं। और वही काम हुआ, वो लड़की बेचारी आज डेथ बहुत ही उसकी अंदर पड़ी है पोस्टमार्टम के लिए। अब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आप खुद देख लेना, उसके शरीर पर कितने निशान हैं और किस तरह की उसकी पिटाई कर चुकी है उसने।
नहीं, क्या लग रहा है कि किस चीज़ से मारा है? कुछ ऐसा कुछ पता चला है अभी तक कोई?
नहीं वो तो उस पर वे तो
पेंचकस जब मैं वहाँ इनके इनके यहाँ गई अंदर,
नहीं,
जी जी।
तो वहाँ चटाई बिछी हुई थी बरामदे में, और क्या नाम वहाँ पेंचकस पड़ा हुआ था, दरांती पड़ी हुई थी।
आप डेड बॉडी खुद देख लो।
हम्म हम्म।
इस तरीके से मारी इन्होंने और पिटाई करी, या तो बेल्ट द्वारा पिटाई कर रखी।
उसके कम कमरे में पड़ा हुआ था।
हाँ जी, बेल्ट द्वारा पिटाई हुई वही है उसकी, रैपट नहीं मारा उसका, वैसा नहीं कुछ मारा, बेल्टों से पीट रखी थी उसे।
हम्म हम्म हम्म। तो यहाँ पर आप देख लीजिए क्या मामला है, जिस तरीके से ककरौली गांव यूपी के रहने वाला ये परिवार है और घरौंडा के अंदर जो है शादी की थी लड़की की, सपना की, और उसके बाद जो बता रहे हैं लगभग ढाई साल शादी को हो गए थे। उसके बाद कई बार मारपीट के जो है यहाँ पर जो है मामले सामने आए, जिसके अंदर पति के साथ फिर सुलह करके जो है बेटी को घर भेज दिया गया। लेकिन अब जो है अचानक से इन्हें पता चलता है कि इनकी बेटी की जो है मौत हो गई है और यहाँ पर जो है बता रहे हैं कि उसके शरीर पर काफ़ी ज़्यादा निशान है और उसके साथ जो है बहुत ज़्यादा उसे प्रताड़ित भी किया गया है और मर्चरी हाउस में एक बार उसकी बॉडी जो है लेकर आए हुए हैं, जहां पर जो है पूरे की पूरी यहां पर जो रिपोर्ट है वो तैयार होगी, जिसमें ये पता चलेगा कि किस तरीके से जो उसे मारा गया है या किस तरीके से जो है उसके साथ मारपीट की गई है। और यहाँ पर तस्वीर भी आपको दिखा देते हैं सपना की, और आपसे अपील इस खबर को जितना हो सके शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पर आप तस्वीर देख लीजिए सपना की, जो कि शादी हुई थी जिस लड़की की, घरौंडा में रहती थी और ढाई साल से जो है ब्याह रखी थी घरौंडा के अंदर परिवार ने। और उसके बाद ये भी बता रहे हैं कि कई बार जो है मारपीट के मामले जो है सामने आते हैं, लेकिन परिवार जो है किसी तरीके से आपस में सुलह करते थे, लड़की को भेज देते थे। तो अभी आपने एफ I R करवा दी हुई है?
एफ I R कराई थी, मना कर रहे थे, कहने ना कराओ, मैं क्यों ना करा मैं
जी जी।
सर।
मना कर रहे थे यहाँ सच्चो चुप रहो।
कौन कौन मना कर रहा?
वे नहीं करता पोस्टमास्टर में रिपोर्ट आ जब एफ आई कराई हो, मगर नहीं मैं करवा रहा, मैं तो अभी कर रहा, अभी करो, जबरदस्ती करवाई मैंने, कहना तू जेल में जा सका अगर, मगर यहीं से यहाँ ऐसा चुप खुद करता हाँ नहीं जी यहीं से यहीं पे जी हाँ मर्चरी में जी।
हम्म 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 यही यही घरौंडा थाने में, घरौंडा थाने में करवाई, यहीं यहीं पर मर्चरी हाउस। हम्म हाँ हाँ
कहने लगे तुम रिपोर्ट मत लिखवाओ, मैं क्यों ना लिखवाऊँ? कहने लगे इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आओगी, इसमें वो झुट्टे केस में फंस जाऊँगा तुम।
अच्छा।
हाँ मैं झुट्टे केस में फंस जाऊँगा, निशान आ रहे हैं, मीडिया वाला है, मीडिया वाला से उनसे बात करी ऐसा अच्छा ये निशान कहीं क्या आ रहे हैं?
हम्म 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 ये किसने बोला हल्के फुल्के निशान है?
कहने तो हल्के फुल्के निशान आ गए हैं, कहने फांसी दे रखी, कहने नहीं ऐसा अच्छा नहीं यहाँ से, कहने हल्के फुल्के निशान गए तो जी, कहने हल्के फुल्के, कहने हाँ।
हम्म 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 हाँ हाँ हाँ।
इतनी बात हुई, रिपोर्ट को मना कर रहा था मेरी, यहाँ का प्रशासन ठीक नहीं।
अच्छा, वो कह रहे थे कि शिकायत ना दो, अभी ना दो, ऐसे बोल रहे थे।
हाँ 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 न्यू करता है, कहने जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आया उससे बाद में करियो।
अच्छा।
अब हम कह रहे इन्हें अरेस्ट करो, अरेस्ट नहीं कर रहे, सुनवाई नहीं हो रही है।
हाँ हाँ
हम क्या करें? हम कल दो दो बजे चले गए घर से और अब तक भूखे प्यासे, किसी ने हमें जो नहीं एक गिलास पानी पिलाया हो या कुछ करा हो।
हम्म हम्म
कम से कम पच्चीस हम यहाँ से कल से आ रहे हैं,
हम्म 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 तो पुलिस की तरफ से अभी कोई आश्वासन या कुछ भी ऐसा नहीं है, कुछ नहीं हुआ है।
कोई नहीं को, कोई नहीं हुआ हमारे हमारे लिए, कुछ नहीं हुआ।
तो जी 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 बताइए।
इसका आश्वासन है, रिपोर्ट दर्ज कर ली है, पी एम रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई की जाएगी।
रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई की जाएगी, ये बता रहे हैं। तो यहाँ पर जो है फिलहाल आरोप पुलिस अपना घर वाले ये भी लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि पुलिस की तरफ से भी कोई आश्वासन अभी तक नहीं मिला है और रिपोर्ट जो है वो पोस्टमार्टम की उसके आने के बाद ही जो है मामले को दर्ज किया जाएगा, जो कि परिवार वालों ने पुलिस वालों से बात की और उसके बाद जो है अभी परिवार जो है यही कह रहा है कि उन्हें जो है इंसाफ चाहिए। और फिलहाल जो है यहाँ के एस पी साहब से भी कोई गुहार लगाना चाहोगे, क्या कहना चाहते हैं?
हाँ जी हाँ, साहब हम तो इंसाफ साहब जी, हम इन्हें अरेस्ट होना चाहिए जिन्होंने ये काम करा, इसे अरेस्ट करना चाहिए।
हमें इंसाफ चाहिए जी, इसे अरेस्ट करवाना हमें तो हमें इंसाफ मिलना चाहिए। हमारी लड़की को हमें अरेस्ट की ज़रूरत है, इसे अरेस्ट जरूर करवा कराएंगे।
हम्म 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 तो अभी फ़िलहाल जो है यही कहना चाहेंगे पुलिस प्रशासन से भी और एस पी साहब से भी कि इस मामले की तह तक जो है कार्रवाई होनी चाहिए और सख्त आदेश जो है देकर इसको एस पी साहब जो है इस मामले की तह तक जो है इस केस को सुलझाएं ताकि पता चल सके किस तरीके से सपना की जो है मौत की गई है। क्योंकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि उसे प्रताड़ित किया गया, उसके शरीर पर दाग है, निशान है, उसे चोटें हैं और नील भी पड़े हुए हैं उसके शरीर के ऊपर। और फिलहाल जो है यहाँ पर परिवार जो है यही गुहार लगाता हुआ नजर आ रहा है। जी कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ जी, हमें तो एस पी साहब से दरख्वास्त थी करने कि पुलिस बहुत सख्ताई करेगी यू पी वालों के लिए, मगर यहाँ हमारी कोई सुनवाई नहीं है।
हम्म हम्म आप ये कह रहे हैं कि आप दूर से आए हैं तो आपके साथ कोई भी जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रही है पुलिस।
हाँ कोई हाँ, कोई नहीं कर रहे। रात हम घरौंडा थाने में गए, हमारे हमने कहा हमारी रिपोर्ट लिख लो, उन्होंने साहब मना कर दी कि हम सुबह लिखेंगे, हम नहीं लिखने के।
हम्म अच्छा, तो आप रिपोर्ट वहाँ पे घरौंडा थाने में गए थे लिखवाने?
हाँ जी हाँ जी हाँ, क्यों बॉडी मस्सा आई थी ना जो घरौंडा थाने से ही वहीं से।
हाँ अच्छा, वो वहीं पर गए थे आप।
हाँ थाने वाले बोले सुबह लिखवाइए रिपोर्ट, अब नहीं लिखने का हम, पता नहीं क्यों कहा।
तो क्या बोले थाने वाले, क्यों ऐसा क्यों कहा उन्होंने?
तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि किस तरीके का प्रशासन है जो एक गरीब आदमी, परेशान आदमी और उसके अलावा उन्होंने अपनी बेटी जो है घर की गंवा दी और उसके बाद भी कोई रिपोर्ट लिखने के लिए भी तैयार नहीं होता है। और यहाँ पर आपको बता दें कि कल से पहुँचे हुए हैं यहाँ पर और सभी के सभी परिवार दूर यूपी ककरौली गांव से पहुँचे हुए हैं, जिनके पास कोई भी साधन नहीं है, इस समय यहाँ बैठे हुए हैं और यही गुहार लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि उन्हें इंसाफ चाहिए। तो एक बार पुलिस प्रशासन है उनसे भी बात कर लेते हैं। हाँ जी सर, क्या कहना चाहेंगे, ये ककरौली गाँव से परिवार पहुँचा हुआ है तो क्या कहना चाहेंगे सर इसके बारे में?
इनकी लड़की शादीशुदा है, सपना नाम की लड़की है जो घरौंडा में शादीशुदा थी, उसकी डेथ हो गई है।
जी जी
तो इन्होंने उनके ऊपर ब्लेम लगाया दहेज के कारण उसको मारपीट करके उसको मार दिया है।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, जिसके खिलाफ कार्रवाई कर दी हमने ससुराल वालों के खिलाफ, और लड़की का पोस्टमार्टम करवा रहे हैं।
जी जी जैसे आरोप लगा रहे हैं कि उसके शरीर पर निशान भी मिले हैं काफ़ी ज़्यादा, जैसे कि इसमें पाया गया है, तो इसको किस तरीके से सर इस केस को भी ले रहे हैं?
हम्म कुछ कुछ हैं निशान हैं हल्के गले पे।
गले पे भी हैं, बदन पे भी निशान है जो तस्वीरों में दिखाया गया है।
हाँ, तो अब जैसा पोस्टमार्टम के बाद होगा, पोस्टमार्टम से ही पता लग पाएगा ये निशान मारपीट के हैं या कैसे हैं।
तो अभी एफ I R करनी बाकी है सर? अभी F I F I R कर दी गई है, तो जो लड़का है उसके खिलाफ अभी को, कोई अरेस्टिंग या किसी तरीके से हिरासत में अभी?
नहीं, एफ I R कर दी है। हाँ जी, हाँ जी। नहीं, अभी कुछ नहीं है, बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट ले लेते हैं, क्या पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या आता है उसके बाद देखते हैं।
हम्म हम्म जी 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 तो यहाँ पर जो है हमने बहादुर सिंह जी उनसे बात की, उन्होंने बताया कि इस मामले को देख रहे हैं और जो भी कार्रवाई बनेगी परिवार के खिलाफ वो उसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर लोग जो है पहुँचे हुए हैं मर्चरी हाउस में, काफ़ी दूर से पहुँचे हुए हैं यूपी के ककरौली गांव से।
अभी फिलहाल।
तो आपसे पहले इस खबर को जितना हो सके शेयर ज़रूर करें और फिर से जुड़ेंगे I B N twenty four के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।